हेलो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक हृदय से संबंधित वीडियो। ईसीजी टेस्ट क्या है? ईसीजी परीक्षण, जिसे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या ईकेजी के रूप में भी जाना जाता है, एक गैर आक्रामक निदान उपकरण है जिसका उपयोग आपके हृदय धड़कन को मापने के लिए किया जाता है। ईसीजी मशीन तरंगों के रूप में ग्राफ पेपर या कंप्यूटर स्क्रीन पर आवेगों को रिकॉर्ड करती है, जिसके द्वारा डॉक्टर चेक कर सकते हैं और निर्धारित कर सकते हैं कि आपका हृदय कितनी अच्छी तरह काम कर रहा है। लोगों को ईसीजी परीक्षण की आवश्यकता क्यों है? लोगों को ईसीजी टेस्ट की आवश्यकता क्यों होती है? इसका एक मुख्य कारण वे लक्षण हैं जो वे अनुभव कर रहे हैं, जैसे कि सीने में दर्द, सांस लेने में तकलीफ या धड़कन बढ़ना। यदि आप इन लक्षणों का अनुभव कर रहे हैं तो आपका डॉक्टर किसी भी हृदय संबंधी असामान्यताओं की जांच के लिए ईसीजी टेस्ट की सलाह दे सकता है। लोगों को ईसीजी टेस्ट की आवश्यकता होती है। अब हम बात करते हैं ईसीजी टेस्ट की आवश्यकता किन किन मरीज को होती है। उच्च रक्तचाप, मधुमेह, मोटापा या हृदय संबंधी समस्याओं के पारिवारिक इतिहास जैसे हृदय रोग के जोखिम वाले व्यक्तियों को नियमित रूप से ईसीजी परीक्षण करवाने पर विचार करना चाहिए। सीने में दर्द या घबराहट का अनुभव करने वाले लोगों को भी परीक्षण करवाना चाहिए। इन समूहों के अलावा एथलीटों को जोरदार व्यायाम या खेल गतिविधियों में शामिल होने से पहले ईसीजी परीक्षण करवाने की आवश्यकता हो सकती है। इस प्रकार हम ईसीजी की जांच करवा सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार की हेल्थ संबंधित वीडियो पाने के लिए आप laxmanhealth YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।